Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की सोशल साइंस एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूँ क्लास नाइन के सामाजिक विज्ञान में Geography के चैप्टर नंबर थ्री का अगला टॉपिक। चैप्टर का नाम है अपवाह और टॉपिक का नाम है झीलें। पहले यह चैप्टर हम कई सारे पार्ट्स में पढ़ चुके हैं। इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन हमने देख लिया है। उसके बाद हमने कुछ बेसिक सी डेफिनेशन एक स्पेशल टर्मिनोलॉजी के साथ देखी थी, जैसे कि अपवाह क्या होता है, अपवाह तंत्र क्या होता है, नदी तंत्र क्या होता है, गोखुर क्या होता है, विसर्प क्या होता है, हिमालय क्षेत्र की नदियों के बारे में जाना था, सिंधु नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र, प्रायद्वीपीय भारत की नदियों के बारे में जाना था, जैसे कि गोदावरी, कृष्णा, महानदी, कावेरी, दामोदर, ऐसी नर्मदा और ताप्ती, ऐसी कई अन्य नदियों के बारे में जाना था। और साथ ही साथ हिमालय क्षेत्र की नदियों की विशेषताएं और प्रायद्वीपीय क्षेत्र की नदियों की विशेषताओं के बारे में भी जाना था। तो इतनी सारी जानकारी को बताने के बाद आज मैं आपको बताने वाली हूं भारत की झीलों के बारे में। ऑलराइट, तो सबसे पहले तो आप ये बता दें कि पहले जितना मैंने पढ़ाया है, इस चैप्टर के जितने भी पार्ट्स हो चुके हैं वो आपने अभी तक पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं? अगर नहीं पढ़े हैं तो फटाफट से जाइए और पढ़ लीजिए। और आज के सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस भी करना है, ताकि जैसे ही अगला वीडियो अपलोड हो आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज। जी हाँ, और एकदम free of cost, fully organised complete course के साथ एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर। ई बुक्स और नोट्स की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। cbse बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराने के साथ साथ mb board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां पर NCERT का पैटर्न फॉलो किया जाता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको NCERT से। ऑलराइट, तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये सेशन झीलों के बारे में। तो भाई झीलों का नाम सुनते ही सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आता है? झीलें। जैसे ये शब्द हम सुनते हैं झील, बड़ा ही प्यारा शब्द है, ठीक है। तो झीलें सभी ने देखी है और झील का नाम सुनते ही हमारे मन में बहता हुआ पानी नजर आ जाता है, पहाड़ नजर आ, जा, आ जाते हैं, एक बहुत ही प्यारा सा मौसम नजर आ जाता है, ठीक है। एक अच्छा सा मौसम हमारी आंखों के सामने दिख जाता है और हमें लगता है कि भाई अब तो घूमने जाना चाहिए, ठीक है। तो उसी के बारे में हम जानने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं झीलों के बारे में।
तो भारत में कई सारी झीलें हैं और भारत का एक ऐसा शहर है भाई साहब, कौन सा शहर है उसका नाम आपको बताना है। भारत का एक ऐसा शहर जो झीलों के शहर के नाम से जाना जाता है। तो जल्दी से कमेंट करके आप बताएं कि भारत के किस शहर को झीलों के शहर के नाम से जाना जाता है। तो चलिए देखें, भारत में झीलों की बात करें, लेक्स की बात करें तो भारत में बहुत सी झीलें हैं जो एक दूसरे से आकार तथा अन्य लक्षणों में भिन्न है। झीलें तो कई सारी हैं लेकिन हर एक झील का आकार भिन्न है, अलग-अलग जगह पर स्थित है। अब उनकी भू आकृति अलग-अलग है इसलिए उनका आकार अलग-अलग है, उनके लक्षण अलग-अलग हैं। अब लक्षण से क्या मतलब हो सकता है भाई? आकार अलग होना वो तो उस बात पर डिपेंड करता है कि उसकी लोकेशन कहाँ पर है, ठीक है, किस तरीके की भू आकृति से होकर वो बह रही है, ठीक है। तो अब कोई झील बड़ी हो सकती है, कोई झील छोटी हो सकती है। अब लक्षण क्या होते हैं, यानी कि कुछ झीलें ऐसी हैं जो मीठे पानी की झील हैं, कुछ झीलें ऐसी हैं जो खारे पानी की झीलें हैं, यानी कि लवणीय झीलें हैं, ठीक है। तो इस तरीके से लक्षणों में भी कई प्रकार की झीलें एक दूसरे से अलग-अलग हैं। ऑलराइट, अब देखें अगली बात क्या कही गई है कि अधिकतर झीलें स्थायी होती हैं तथा कुछ में केवल वर्षा ऋतु में ही पानी होता है। अधिकतर झीलें स्थायी होती हैं, स्थायी यानी कि उनमें हमेशा पानी रहता है, लेकिन कुछ झीलें ऐसी होती हैं जिनमें सिर्फ और सिर्फ वर्षा ऋतु में ही पानी रहता है। स्थायी झीलें यानी कि उसमें हमेशा पानी बना ही रहता है, हमेशा वो झील बहती रहती है, लेकिन कुछ झीलें ऐसी होती हैं जिनमें पानी सिर्फ और सिर्फ वर्षा के मौसम में ही पाया जाता है, बारिश के मौसम में ही होता है, ठीक है। यहाँ कुछ ऐसी झीलें हैं जिनका निर्माण हिमानियों बर्फ की चादर की क्रिया के फलस्वरूप हुआ है। कहाँ पर? हमारे भारत देश में। हमारे भारत देश में कुछ झीलें ऐसी हैं जिनका निर्माण कैसे हुआ है? हिमानियों से हुआ है, ठीक है, एवं बर्फ की चादर के पिघलने की क्रिया के फलस्वरूप उन झीलों का निर्माण हुआ है। यानी कि झीलें कहाँ से निकलती हुई आ रही हैं? पर्वतों से निकलते हुए आ रही हैं, और पर्वतों पर जो बर्फ ढकी हुई है, हिम का मतलब क्या होता है? बर्फ। तो पर्वतों से जो बर्फ पिघल रही है, पर्वतों पर जमी हुई जो बर्फ पिघलती है और नीचे की ओर आती है, वो हमें झील के रूप में दिखाई देती है। फिर देखें, जबकि कुछ अन्य झीलों का निर्माण वायु, नदियों एवं मानवीय क्रियाकलापों के कारण हुआ है। कुछ झीलों का निर्माण वायु के परिणाम स्वरूप हुआ है, तो कुछ झीलों का निर्माण नदियों के फलस्वरूप हुआ है, मानवीय क्रियाकलापों के फलस्वरूप हुआ है। यानी कि जरूरी नहीं कि हर एक झील प्राकृतिक झील ही हो, प्रकृति द्वारा ही उसका निर्माण हुआ हो। कुछ झीलें ऐसी भी हैं जिनका निर्माण कैसे हुआ है, जिनका निर्माण मानवीय क्रियाकलापों के कारण हुआ है। ऑल राइट, चलिए चलते हैं अब आगे।
अब देखें, एक विसर्प नदी बाढ़ वाले क्षेत्रों में कटकर गोखुर झील का निर्माण करती है। अब दो शब्द यहाँ पर आए हैं भाई साहब, तो जिन स्टूडेंट्स ने पहला लेक्चर इस चैप्टर का अटेंड किया होगा उन्हें विसर्प के बारे में भी पता होगा कि विसर्प क्या होता है और गोखुर झील क्या होती है, इस बारे में भी पता होगा। बात आ रही समझ में? मैं फिर से बताऊंगी, डोंट वरी, आप ऐसा ना समझें कि मैंने सिर्फ एक बार बताया था तो एक बार ही बताऊंगी। जहां जहां जो शब्द जितनी बार आएगा उतनी बार आपको समझाया जाएगा। अब देखें, एक विसर्प नदी, पहले पॉइंट पर ध्यान देना और ध्यान से सुनना भाई। एक विसर्प नदी बाढ़ वाले क्षेत्रों में कटकर गोखुर झील का निर्माण करती है। अब सुनो भाई साहब, ध्यान से सुनना है सबको। ये देखो, <clears throat> विसर्प नदी की बात हो रही है, इसको ध्यान से देखना है, ठीक है। विसर्प, तो सबसे पहले समझना कि विसर्प क्या होता है, ठीक है। अब जब नदी बहती है और नदी बहती हुई एक भू आकृति के कारण एस अक्षर की जैसी संरचना बनाती है, जो अंग्रेजी का कैपिटल लेटर है एस, स्मॉल लेटर है कैपिटल, वो देखने में एक से ही होते हैं। तो जैसे कि हम बात करें, ये नदी यहाँ से बहती हुई आ रही है, इस तरीके से नदी बहती हुई आई, ठीक है, और कुछ इस तरीके से उसने अपना मोड़ बनाया। बात आई समझ में? क्या कहते हो, क्लियर हो रही है बात? चलिए, नदी की बात है, नीले रंग से आपको दिखाते हैं, ठीक है। चलिए ये देखें भाई, नदी कुछ इस तरीके से बहती हुई आ रही है, ठीक है, और नदी ने क्या किया, यहां आते ही कुछ इस तरीके का मोड़ लिया। कैसा? इस तरीके का मोड़ लिया। अब ये जो आपको दिखाई दे रहा है, चलिए ये जो एस आकार की संरचना आपको दिखाई दे रही है, जिस तरीके का मोड़ एक नदी ने लिया है, वो क्या है? वो है विसर्प। इसे क्या कहेंगे? विसर्प कहेंगे। तो नदी जब अपनी एक भू आकृति के कारण कुछ इस तरीके का मोड़ बनाती है कि वो दिखने में अंग्रेजी के अक्षर, अंग्रेजी के लेटर, ठीक है, अल्फाबेट के लेटर एस के जैसा दिखाई देता है, तो वो क्या है? विसर्प है, ठीक है। अब यहां पर क्या कहा है, अब ध्यान से सुनना। एक विसर्प नदी बाढ़ वाले क्षेत्रों में कटकर गोखुर झील का निर्माण करती है। अब क्या हुआ कि अगर इस नदी का कुछ भाग बाढ़ वाले क्षेत्रों में, यानी कि बाढ़ वाले मैदानों में, ठीक है, इस नदी का जो है कुछ भाग पानी, ठीक है, नदी का भाग क्या है? पानी ही है। तो जब इस नदी का कुछ पानी अपनी नदी की मुख्य धारा से अलग होकर, ये क्या है, यहां से नदी की मुख्य धारा बहती हुई आ रही है, ठीक है, तो जब नदी का कुछ पानी अपनी मुख्य धारा से अलग होकर, ठीक है, मैदानी क्षेत्र में पहुंच जाता है, कहां पर पहुंच जाता है? मैदानी क्षेत्र में पहुंच जाता है, कुछ इस तरीके से। ठीक है, मान लो इस तरीके से ये मैदानी क्षेत्र में ये पानी पहुंच गया। ठीक है, बात आ रही है समझ में? मैदानी क्षेत्र में पहुंच गया यानी कि वो पानी नदी की मुख्य धारा से अलग हो गया, नदी से ही अलग हो गया। ठीक है, बाढ़ के मैदान में वो प्रवेश कर गया। ठीक है, जब नदी का पानी अपनी मुख्य धारा से अलग होकर मैदानी भाग में प्रवेश कर जाता है और एक झील का निर्माण कर लेता है, तो उसे क्या कहा जाता है? गोखुर झील कहा जाता है। क्लियर है यहां तक की बात क्लियर? ये क्या है आपकी? ये हो गई आपकी गोखुर झील, गोखुर झील। अब देखो ये वाली इमेज आपको क्लियर दिखाई दे रही है, इसमें देखना तो ये जो पानी है, ठीक है, ये नदी है भाई, ये देखो नदी की मुख्य धारा है, ये देखें, ये देखें नदी की मुख्य धारा है। क्लियर हो रही है बात? ये देखें भाई नदी बिल्कुल एक फ्लो में बह रही है, ठीक है, यानी कि कटी फटी नहीं है, लेकिन मोड़ है, स्थलाकृति के कारण मोड़ है। यहां से आप देखें तो यहां से एक एस आकृति बन रही है, ये देखें, ये दिखाई दे रही है आपको। यहां से हम देखें तो इधर से नदी मुड़ी और फिर से एस लेटर की आकृति बनाई, यानी कि विसर्प का निर्माण किया नदी ने। ये क्या है? ये क्या है? आपको क्या दिखाई दे रहे हैं? ये विसर्प ही है। ठीक है, अब बात करें इसमें गोखुर झील की, तो ये देखो भाई साहब, ध्यान से देखना, ये जो क्षेत्र आपको दिखाई दे रहा है, ये देखें भाई, ये देखें, ये देखें, ये क्या है? नदी का पानी नदी से हटकर मैदानों में प्रवेश कर गया है और वहां पर अलग जगह पर एक झील का निर्माण उसने कर लिया है। तो ये क्या है? ये है आपकी गोखुर झील है। इस तरीके की संरचना क्या कहलाएगी? गोखुर झील कहलाएगी। ऑलराइट, क्लियर हो गई ये बात? यहां तक की बात क्लियर? हाँ जी। तो एक विसर्प नदी बाढ़ वाले क्षेत्रों में कटकर गोखुर झील का निर्माण करती है और मीठे पानी की अधिकांश झीलें, क्या बात कही गई है? दूसरा पॉइंट सुनना, एक पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा पॉइंट, मीठे पानी की अधिकांश झीलें हिमालय क्षेत्र में है। जैसे कि हमने कहा था कि लक्षणों के आधार पर भी झीलें अलग-अलग हैं एक दूसरे से। मीठे पानी की झीलें, खारे पानी की झीलें। तो मीठे पानी की अधिकांश झीलें हमें कहाँ दिखाई देती हैं? हिमालय क्षेत्र में मिलती हैं। और ये तब बनी, ये झीलें कब बनी? जो मीठे पानी की हैं, हिमालय क्षेत्र में है, ये तब बनी जब किसी क्षेत्र में शिलाओं अथवा मिट्टी से हिमानी मार्ग बंध गए।
सुनना ध्यान से, पहली बात तो मीठे पानी की झील कहाँ मिल रही है आपको? हिमालय क्षेत्र में। हिमालय क्षेत्र में ही क्या मिलेगा? बर्फ मिलेगा, हिमानी मिलेगी, ठीक है। तो इन नदियों, इन झीलों का निर्माण कैसे हुआ? ये झीलें तब बनी जब किसी क्षेत्र में, जब किसी हिमालय क्षेत्र में शिलाओं यानी कि बड़ी-बड़ी चट्टानों या फिर मिट्टी से हिमानी के जो मार्ग हैं, बर्फ से बहने वाली जो धारा है उसके मार्ग बंध गए, हिमानी के मार्ग बंध गए, तो वहां पर काहे का निर्माण हो गया भाई साहब? मीठे पानी की झील का निर्माण हो गया। ऑलराइट, अब देखो मीठे पानी की झील भारत में कौन सी है? तो देखें जम्मू तथा कश्मीर की वुलर झील। कौन सी झील? याद रखना, नाम है झील का वुलर झील। किस स्टेट में है? जम्मू और कश्मीर में है, ठीक है। जम्मू कश्मीर की वुलर झील भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की प्राकृतिक झील है। अब देखो यहां से कितने सारे फैक्ट्स अपन को जानने को मिल रहे हैं। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की और कैसी झील है भाई साहब? प्राकृतिक झील है। कैसी झील है? प्राकृतिक झील है। तो सुनना, ध्यान से सुनना, यहीं पर सारी चीजें याद करनी है, ठीक है। आपसे पूछा जाए भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील वुलर झील। वुलर झील कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है। वुलर झील किस तरीके की झील है? मीठे पानी की झील है। जम्मू कश्मीर में स्थित मीठे पानी की झील का नाम क्या है? वुलर झील। ये झील वुलर झील प्राकृतिक झील है या फिर कृत्रिम यानी कि मानव निर्मित झील है? तो वुलर झील आपकी प्राकृतिक झील है। ऑलराइट, क्लियर। तो देखो एक विसर्प नदी, ठीक है, एक विसर्प नदी बाढ़ वाले क्षेत्रों में कटकर, ठीक है, ये नदी कटकर गोखुर झील का निर्माण करती है। मीठे पानी की अधिकांश झीलें हिमालय क्षेत्र में हैं। और ये कब बनी मीठे पानी की झील? ये तब बनी जब किसी क्षेत्र में शिलाओं अथवा मिट्टी से हिमानी मार्ग बंध गए। मीठे पानी की सबसे बड़ी झील जम्मू कश्मीर में है, जो कि भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है और प्राकृतिक झील है। ऑल राइट, क्लियर, चलते हैं आगे। अब देखें मानव निर्मित झील, प्राकृतिक झील तो जान ली, अब मानव निर्मित झील जो है जल विद्युत उत्पादन के लिए नदियों पर बांध बनाने से भी झील का निर्माण हो जाता है। मानव निर्मित झील की हम बात करें तो मानव निर्मित झील का निर्माण कैसे होता है? जब नदियों पर बांध बनाया जाता है। नदियों पर बांध क्यों बनाया जाता है? बिजली बनाने के लिए बनाया जाता है। नदियों पर बांध क्यों बनाया जाएगा? बिजली बनाने के लिए। तो जल विद्युत उत्पादन के लिए नदियों पर बांध बनाने से भी झील का निर्माण हो जाता है। यानी कि जब बांध बनाया जाता है तो मनुष्य के द्वारा ही बनाया जाएगा। जैसे कि हम बात करें जो गुरु गोविंद सागर झील है, ठीक है, भाखड़ा नांगल परियोजना है, ये क्या है? ये है आपकी मानव निर्मित झील। किस प्रकार की झील है? मानव निर्मित झील है, प्राकृतिक झील है।
ऑल राइट, क्लियर है यहां तक की बात? एक कंसेप्ट क्लियर हो गया झीलों के बारे में। चलिए अब देखें, अब जानेंगे हम झीलों के महत्व के बारे में कि आखिर हमारे जीवन में झीलों का क्या महत्व है। तो देखें, एक झील नदी के बहाव को सुचारू बनाने में सहायक होती है। क्या बात कही गई है? एक झील जो है नदी के बहाव को सुचारू बनाने में सहायक होती है। अत्यधिक वर्षा के समय यह बाढ़ को रोकती है। जब ज्यादा वर्षा हो जाती है तो अगर उस क्षेत्र में झील है तो वो बाढ़ को रोक देती है, यानी कि बाढ़ आने से रोक देती है, तथा सूखे के मौसम में पानी के बहाव को संतुलित करने में सहायता करती है। ठीक है, फिर देखें, इनका प्रयोग जल विद्युत उत्पादन में भी किया जाता है, बिल्कुल किया जाता है, क्योंकि पानी, बिजली कैसे बनती है? बहते हुए पानी से, और जब तेज धारा के साथ पानी बहता है ऊंचाई से नीचाई की तरफ, तभी तो जल विद्युत बनती है। ठीक है, और ये आसपास के क्षेत्रों की जलवायु को भी सामान्य बनाती हैं। जिन क्षेत्रों में झीलें होती हैं वहां की जलवायु ना बहुत ज्यादा गर्म होती है ना बहुत ज्यादा ठंडी होती है, एकदम संतुलित जलवायु रहती है। फिर देखें, जलीय पारितंत्र को संतुलित रखती है। जलीय पारितंत्र को यानी कि जल में रहने वाले जो जीव जंतु पेड़ पौधे हैं, उस जलीय पारितंत्र को संतुलित रखने का काम करती हैं झीलें। उसके बाद देखें, झीलों की प्राकृतिक सुंदरता व पर्यटन को बढ़ाती हैं। झीलें जो हैं प्राकृतिक सुंदरता व पर्यटन को बढ़ाती हैं और हमें मनोरंजन प्रदान करती हैं, क्योंकि प्राकृतिक रूप से जब हम घूमने जाया करते हैं, प्रकृति के बीच घूमने जाते हैं, तो या तो हम पहाड़ों पे जाते हैं, नदियों के आसपास जाते हैं, समुद्र के आसपास जाते हैं, झीलों के आसपास जाते हैं, जहां पर हमें शांति का अनुभव होता है और हमें मनोरंजन भी प्राप्त होता है। ऑलराइट, तो ये बात रही झीलों के महत्व के बारे में। ऑलराइट, तो झीलों से संबंधित अभी तक जितनी भी बातें अपन ने जानी, सभी को क्लियर है? कोई सवाल, कोई डाउट, कोई समस्या? बढ़ा जाए आगे? तो चलिए, तो ये बात हुई भारत की झीलों के बारे में। उम्मीद है कि सारी जानकारी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप हमारे के डेली, डेली के लाइव लेसन और रिकॉर्डेड लेसन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध है मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स, फ्री नोट्स भी चाहते हैं, उनकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे top courses Hindi medium, English medium दोनों में उपलब्ध हैं। जी हाँ, कई सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को हम कंप्लीट कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ Delhi board, bihar board, MP board, UP board, Rajasthan board, इतने सारे बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराने के साथ साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां पर NCERT का पैटर्न फॉलो किया जाता है। और क्योंकि हम कहां से पढ़ाते हैं आपको, NCERT से। हमारे पास आपके लिए कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हैं, जैसे कि वैदिक maths, crash course, spoken English और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम फ्री में उपलब्ध कराए जाते हैं। जी हाँ, मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.